तो इस वीडियो में Alexie shirov और Viswanathan Anand की एक चेस गेम देखेंगे। तो ये गेम 1998 में Monaco में खेली गई थी। तो इस गेम में White pieces के साथ Alexie shirov है और Black pieces के साथ Viswanathan Anand. तो गेम पर आते हैं। तो Alexie shirov ने शुरुआत की ई फोर से और ब्लैक ने रिप्लाई दिया C five, Sicilian Defense, knight F three, D six, D four, C takes D four, knight takes D four, knight F six, knight C three, Sicilian Defense open variation. तो गेम कुछ खास है नहीं, सिर्फ ओपनिंग चल रही है। Knight C six, bishop G five. तो ब्लैक अपने पॉन्स को डबल नहीं करवाना चाहता, इसलिए ई सिक्स मूव किया। Queen D two, bishop E seven. तो Alexie shirov ने क्वीन साइड कैसलिंग किया और Viswanathan Anand ने नाइट टेक्स नाइट मूव किया। क्वीन टेक्स नाइट और Viswanathan Anand ने किंग साइड कैसलिंग किया। F five, queen A five. और यहाँ पर कुछ प्रेशर ना बने, इसीलिए Alexie shirov ने अपने किंग को बी वन पर मूव किया। रूक डी एट, एच फोर और यहाँ पर एच फोर कर दिया Alexie shirov ने, ये जानते हुए कि यहाँ पर बिशप ट्रैप हो सकता है। तो घबराइए नहीं, यहाँ पर एच सिक्स मूव के बाद बिशप टेक्स नाइट किया जा सकता है। तो Viswanathan Anand ने बिशप डी सेवन मूव किया, बिशप डी थ्री, एच सिक्स और फाइनली Viswanathan Anand ने बिशप पर प्रेशर बनाया। लेकिन Alexie shirov ने अपने बिशप से नाइट को एक्सचेंज ना करके पहले ई फाइव मूव किया, D takes E five, F takes E five और नाइट पर प्रेशर बनाया। ब्लैक यहाँ से इस बिशप को कैप्चर करने जाता है तो आप देख सकते होंगे कि यहाँ पर रुक की लाइन पूरी तरीके से ओपन हो जाएगी और अटैक करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो Viswanathan Anand ने पहले अपने नाइट को ना बचाकर बिशप सी सिक्स मूव किया और साथ में Viswanathan Anand ने व्हाइट की क्वीन पर प्रेशर बनाया। तो Alexie shirov ने क्वीन ई थ्री मूव करके अपनी क्वीन को सेव किया। तो Viswanathan Anand ने अपने रुक के बदले में यहाँ पर बिशप को एक्सचेंज करवाया, क्योंकि ये बिशप यहाँ पर आगे जाके जोरदार अटैक क्रिएट कर सकता था। रुक टेक्स रुक और फाइनली Viswanathan Anand ने इस बिशप को कैप्चर किया। H captures bishop. Alexie Shirov ने इस नाइट को वापस ना लेकर पहले H takes G five move किया और पहले एक एडवांटेज अपना बनाया इस एच फाइल को पूरा ओपन करके। तो आप देख सकते होंगे कि अभी अटैक ज़बरदस्त किया जा सकता है। तो यहाँ पर Viswanathan Anand ने पहले अपने नाइट को ना बचाकर bishop takes G two move किया। अगर यहाँ पर Viswanathan Anand अपने नाइट को बचाने जाते हैं तो आप देख सकते होंगे कि ऑप्शंस तो कहीं ज़्यादा है, लेकिन आनंद अपने नाइट को बचाने जाते हैं तो आप देख सकते होंगे कि क्वीन एच थ्री मूव आ जाता और फिर सीधा चेकमेट की थ्रेट होती। और अभी आप देख सकते होंगे कि चेकमेट को ब्लैक प्रिवेंट नहीं कर सकता। ब्लैक अगर यहाँ से जी सिक्स भी मूव करता है तो क्वीन एच एट चेकमेट आ ही जाएगा। और ब्लैक यहाँ से एफ सिक्स मूव करने जाता है तो क्वीन टेक्स ई सिक्स चेक और ये स्क्वायर्स तो रुक की वजह से कवर है, तो किंग को एफ एट पर आना ही पड़ेगा और सीधा चेकमेट ही आ जाएगा रुक एच एट। और Viswanathan Anand अपने नाइट को एच सेवन पर भी नहीं ला सकते, क्योंकि क्वीन एच थ्री के बाद इस नाइट से इस पॉन को भी नहीं लिया जा सकता क्योंकि चेकमेट आ रहा है। और यहाँ से जी सिक्स मूव करते हैं तो भी क्वीन टेक्स नाइट चेक और आप देख सकते होंगे कि चेकमेट तो आ ही जाएगा। और Viswanathan Anand यहाँ से एफ सिक्स मूव करते हैं तो क्वीन टेक्स नाइट चेक और यहाँ से दो ऑप्शंस है, एक तो किंग एफ सेवन और किंग एफ एट। अगर आनंद क्वीन एफ एट मूव करते हैं तो क्वीन एच एट चेक और किंग एफ सेवन के बाद जी सिक्स चेक आ जाता और फोर्सफुली इस पॉन को कैप्चर करना ही पड़ता और चेकमेट आ ही जाता, क्योंकि कोई स्क्वायर है ही नहीं। और पहले ही आनंद अपने किंग को एफ सेवन पर मूव कर लेते हैं तो जी सिक्स चेक और यहाँ से बाहर नहीं निकल सकते क्योंकि यहाँ पर ये लाइन रुक से कवर है। तो क्वीन जी एट चेक और बिशप को बीच में लाना पड़ेगा और क्वीन एफ सेवन चेकमेट ही आ जाता। लेकिन आनंद ने यहाँ पर अपने नाइट को ना बचाकर bishop takes G two move करके रुक पर प्रेशर बनाया पहले। लेकिन Alexie shirov ने अपने रुक को भी ना बचाकर यहाँ पर जी टेक्स नाइट किया। तो Viswanathan Anand ने बिशप टेक्स रुक मूव किया और final move from Alexei Shirov queen G one और इस मूव के बाद Viswanathan Anand ने रिजाइन ही कर दिया। रिजाइन की वजह यह है कि आप देख सकते होंगे कि Viswanathan Anand के दोनों बिशप पर प्रेशर है और साथ में चेकमेट की थ्रेट है, तो Viswanathan Anand एक समय पर दोनों तो नहीं बचा सकते। तो अगर Viswanathan Anand चेकमेट को बचाने जाते हैं तो क्वीन टेक्स बिशप आ जाता और पीस में तो इक्वल ही रहते, लेकिन पोजीशन में थोड़ा वीक होते क्योंकि यहाँ पर रूक एच थ्री आ जाता और चेकमेट की थ्रेट तो रहती ही। तो फिर आनंद को अपना बिशप देना पड़ता ये स्क्वायर कवर करने के लिए और फिर रूक एच सेवन आ जाता। और आप देख सकते होंगे कि यहाँ से बाहर तो नहीं निकला जा सकता क्योंकि ये स्क्वायर्स कवर है पॉन से, तो चेकमेट ही आ जाता। और ब्लैक यहाँ से bishop takes F six move करने जाता है तो ई टेक्स बिशप और पोजीशन अभी भी वीक है और सिर्फ Viswanathan Anand अपनी क्वीन को ही बीच में ला सकते हैं, लेकिन क्वीन चली जाती और Viswanathan Anand अपने किंग को मूव करते हैं तो, तो चेकमेट ही आ जाएगा। क्वीन जी वन मूव के बाद रिजाइन ही कर दिया। और ऐसी ही गेम्स देखते रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिए।